Hello friends, welcome to my YouTube channel Myvillage Myacademy. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पृथ्वी का वायुमंडल, Composition of Atmosphere of Earth. यह टॉपिक क्लास नौ से लेकर बारह तक की कक्षाओं में हमारा पर्यावरण या प्राकृतिक संसाधन में मिलेगा। इस टॉपिक से अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। यदि आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब भी इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जाते हैं और बोर्ड परीक्षा के नज़रिए से भी ये टॉपिक मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आइए हम डिस्कस करते हैं पृथ्वी का वायुमंडल। पृथ्वी का वायुमंडल विभिन्न प्रकार के गैसों का मिश्रण है। पृथ्वी के वायुमंडल में मनुष्य एवं जंतुओं के लिए आवश्यक जो गैस होती है वह ऑक्सीजन गैस होती है और पौधों के लिए, हरे पौधों के लिए जो आवश्यक गैस होती है वह कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है, सी ओ टू। हरे पेड़ पौधे जो होते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा सूर्य की उपस्थिति एवं क्लोरोफिल की उपस्थिति में अपना भोजन बनाते हैं। कच्चे मटेरियल के रूप में हरे पेड़ पौधे जो होते हैं वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड जड़ के द्वारा जल और सूर्य के प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में अपना भोजन बनाते हैं और उसके बाद ये ऑक्सीजन गैस को रिलीज करते हैं और यह ऑक्सीजन गैस मनुष्य एवं अन्य जीव जंतुओं के लिए जीवन दायिनी गैस है, जिसके द्वारा सभी मनुष्य या अन्य जीव जंतु जीवित हैं इस धरती पर। तो एक दूसरे के क्या हैं, पूरक हैं, यानी एक दूसरे के बिना कोई जीवित नहीं रह सकता है। इस वातावरण में सभी जीव जंतु, हरे पेड़ पौधे सभी क्या हैं, एक दूसरे के पूरक, यानी एक दूसरे के लिए आवश्यक हैं। वायुमंडल के संगठन में कई गैसों का योगदान है, जिसमें आपको नाइट्रोजन जो है 78.08% पाई जाती है, ऑक्सीजन 20.95 अर्थात लगभग लगभग ये 21% पाई जाती है वातावरण में। आर्गन गैस जो है आपकी 0.93% यानी लगभग 1% से कम है और कार्बन डाइऑक्साइड जो सी ओ टू जो गैस होता है ये 0.036% और नियॉन गैस जो है 0.002%, हीलियम गैस आपका है 3 यानी 0.0005% यानी तीन जीरो फिर पाँच परसेंट पाई जाती है। तो हाइड्रोजन गैस जो आपका है इसमें जीरो जीरो आपके फाइव पॉइंट ये भी पाई जाती है तथा साथ ही और अन्य गैसें न्यूनतम मात्रा में पाई जाती है। अगर हम देखा जाए इन गैसों का कंपोजिशन डिटेल से तो लगभग दो गैस यानी नाइट्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस लगभग लगभग आपका इनका योगदान अगर देखा जाए, इनको आप देखेंगे तो लगभग एट परसेंट या नाइन्टी नाइन परसेंट ये गैसें पाई जाती हैं और बाकी सभी जो गैसें होती हैं वह एक परसेंट में या दो परसेंट, एक से दो परसेंट में पाई जाती हैं। वायुमंडल में सबसे भारी गैस निचले भाग पर तथा हल्की गैस ऊपरी भाग पर पाई जाती है, यानी गैसों में भार के अकॉर्डिंग यह ऊपर नीचे पाई जाती है। जो गैस जितना भारी होगा वो पृथ्वी के धरातल पर और जितनी हल्की होगी पृथ्वी के धरातल से ऊपर पाई जाएगी। कार्बन डाइऑक्साइड गैस यह सबसे भारी गैस है और इस कारण यह पृथ्वी के धरातल से इसका विस्तार लगभग 20 से 30 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाई जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पृथ्वी का कंबल कहते हैं। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट लिख लीजिए, यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पृथ्वी का कंबल क्यों कहते हैं? क्योंकि सुरक्षा की यह चादर ना हो तो हम दिन के समय सूर्य की गर्मी से तप कर जल सकते हैं। यानी दिन के समय अगर देखा जाए कहीं पर भी आग लग जाती है तो आग को बुझाने के लिए शुष्क CO2 carbon dioxide की आवश्यकता होती है। ठीक इसी भांति ये दिन के समय सूर्य की गर्मी से तप्त होकर जल सकते हैं, यानी हमें दिन के समय सूर्य की धूप से भी बचाती है, यानी हम जलते नहीं हैं, एवं रात के समय ठंड से जम सकते हैं। अगर पृथ्वी के चारों तरफ, ये पृथ्वी और पृथ्वी के चारों तरफ कार्बन डाइऑक्साइड गैस नहीं पाई जाएगी तो हमारी पृथ्वी रात के समय क्या हो जाएगी, जम सकती है। क्योंकि पृथ्वी का औसत तापमान जो होता है पंद्रह डिग्री सेल्सियस होता है और इस तापमान को नियत बनाए रखने में सहायक होती है, इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड को पृथ्वी का कंबल कहते हैं। आप समझिए यहाँ से कि ये पृथ्वी है और पृथ्वी के चारों तरफ कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है। पृथ्वी का जो टेम्परेचर है पंद्रह डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। दिन के समय यानी सूर्य से आने वाले फोटॉन ऑफ लाइट यानी पार्टिकल्स जो होते हैं लाइट के, ये क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड इन लाइट से हमें दिन के समय जलने से बचाते हैं और रात के समय पृथ्वी का टेम्परेचर माइनस में न चल जाए पंद्रह डिग्री सेल्सियस बनाए रखने में सहायता करती है। इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड को पृथ्वी का कंबल कहते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। पृथ्वी की सतह पर सबसे अधिक गैस कौन सी पाई जाती है? आपकी ऑक्सीजन। अगर ये देखा जाए पृथ्वी है और पृथ्वी की सतह पर सबसे ज़्यादा वनस्पतियाँ पाई जाती हैं और वनस्पतियाँ जब पाई जाएंगी तो ये फोटोसिंथेसिस के दौरान सबसे अधिक कौन सी गैस रिलीज करती हैं? Oxygen gas. इसीलिए पृथ्वी की सतह पर एकदम तो सतह पर ऑक्सीजन गैस पाई जाती है क्योंकि सतह पर वनस्पतियाँ अधिक पाई जाती, इसी वजह से।
पूरे ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा जो गैस पाई जाती है हाइड्रोजन गैस पाई जाती है, जो कि नाभिकीय संलयन द्वारा सूर्य और तारों का ऊर्जा का स्रोत है। यानी सूर्य और तारे क्यों चमकते हैं और क्योंकि इसमें नाभिकीय संलयन होता है और नाभिकीय संलयन के दौरान ही इनसे ऊर्जा निकलती है और इसका मेन कारण है हाइड्रोजन गैस। पृथ्वी का वायुमंडल अलग-अलग तापमान वाली विभिन्न परतों का बना होता है। इनके घनत्व, तापक्रम एवं वायुदाब के आधार पर वायुमंडलीय परतों का धरातल से ऊपर की ओर विभाजित क्रम इस प्रकार, यानी पृथ्वी है और पृथ्वी यानी धरातल से ये कई प्रकार में बांटा गया। पहला आपका इसका आता है क्षोभ मंडल, दूसरा आपका आएगा समताप मंडल, तीसरा आपका आएगा मध्य मंडल और लास्ट आपका आता है ताप मंडल। तो ये क्रम है पृथ्वी का, जो डिटेल से इसको हम अध्ययन करेंगे। क्षोभ मंडल यानी समताप मंडल, मध्य मंडल और ताप मंडल, यानी ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, मीजोस्फीयर और थर्मोस्फीयर। आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में तैयार करना है। कभी-कभी क्या परीक्षाओं में कभी हिंदी न देकर इंग्लिश वाला टर्म दे देता है और आपको कंफ्यूजन होता है कि इसका मतलब क्या होगा। तो पृथ्वी के वायुमंडल के अगर देखा जाए तो इसको चार भागों में डिवाइड किया गया। हम हर एक भाग को डिटेल से डिस्कस करेंगे। फर्स्ट आपका है क्षोभ मंडल अर्थात ट्रोपोस्फीयर। यह मंडल की सबसे निचली वाली परत होती है। इसकी ऊंचाई ध्रुवों पर आठ किलोमीटर और विषुवत रेखा पर कितनी होती है? अट्ठारह किलोमीटर। अगर हम आप देखेंगे पृथ्वी को तो पृथ्वी कुछ ओवल शेप का और इसके बीचों बीच से विषुवत रेखा गुजरती है, ऊपर से कर्क रेखा यानी कर्क रेखा भारत से आठ राज्यों से होकर गुजरती है और नीचे से आपको जो है मकर रेखा। तो ये विषुवत रेखा पर जो है यानी बीच वाली लाइन पर इसकी दूरी कितनी होती है? अट्ठारह किलोमीटर। और ये जैसे ध्रुवों पर दोनों साइड क्या होते हैं? ध्रुव होते हैं। ध्रुवों पर इसकी ऊंचाई कितनी होती है? आठ किलोमीटर होती है। ये तीनों रेखा एक महाद्वीप है, अफ्रीका महाद्वीप से ये तीनों रेखाएँ होकर गुजरती हैं। क्षोभ मंडल में तापमान की गिरावट की दर प्रति एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेल्सियस या आपको एक किलोमीटर की ऊंचाई पर 6.4 डिग्री सेल्सियस से गिरावट होती है। ये पृथ्वी है और पृथ्वी के 18 यानी विषुवत रेखा से 18 किलोमीटर की ऊंचाई तक क्या क्षोभ मंडल। जैसे जैसे हम ऊपर जाएँगे तो ये टेम्परेचर में एक किलोमीटर की ऊंचाई पर जाएँगे तो 6.4 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर में गिरावट आती है।
तापमान की गिरावट की इस दर को तापमान का सामान्य तपन दर कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सभी मुख्य वायुमंडलीय घटनाएँ जैसे बादल आदि, आंधी सॉरी आंधी, वर्षा, बिजली का चमकना एवं हेलीकॉप्टर को उड़ना इसी मंडल में होता है। यानी ये सभी जितनी घटनाएँ होती हैं, आंधी, तूफान, चक्रवात का आना, ये सारी जितनी घटनाएँ होती हैं ये ट्रोपोस्फीयर अर्थात क्षोभ मंडल के अंदर ही होती हैं। इस मंडल में संवहन मंडल भी कहते हैं इस मंडल को, क्योंकि इस मंडल में संवहन धाराएँ इसी मंडल में की सीमा तक सीमित होती हैं। यानी जो भी संवहन धाराएँ चलती है वो आपका क्षोभ मंडल में चलती है। इसी वजह से इस मंडल को संवहन मंडल भी कहते हैं। इस मंडल को अधोमंडल भी कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, ये सभी नाम आपको तैयार होना चाहिए। ग्रीष्म काल में क्षोभ मंडल की ऊंचाई बढ़ जाती है, यानी गर्मी के दिन में क्षोभ मंडल की ऊंचाई बढ़ जाती है, जबकि शीतकाल में इसकी ऊंचाई जो होती है क्या होती है, घट जाती है। ये पूछा जाता है कि किस मंडल का ग्रीष्मकालीन यानी गर्मी के दिनों में ऊंचाई बढ़ जाती है और ठंडी के दिनों में घट जाती है, तो क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फीयर। इस परत का ट्रोपोस्फीयर के रूप में नामकरण जो किए थे वो आपके एक वैज्ञानिक थे टीज रेंज डी बोल्ट, जिन्होंने इसका नामकरण रखा था, ट्रोपोस्फीयर नाम रखा था। अगला आपका है दूसरा लेयर है समताप मंडल, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेटोस्फीयर। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। समताप मंडल जो होता है दस से सॉरी बारह से आपका पचास किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला होता है। यानी इस मंडल में ताप लगभग एक समान रहता है, इसीलिए इस मंडल को समताप मंडल कहते हैं। ये पृथ्वी है और पृथ्वी से सटा हुआ जो आपका आता है क्षोभ मंडल, इसके बाद आता है समताप मंडल। इस सब समताप मंडल में आपका जो है टेम्परेचर एक समान होता है और इसकी ऊंचाई 12 से लेकर 50 किलोमीटर तक होती है, इसीलिए इस मंडल को कहते हैं समताप मंडल। यानी इस तापमान इसमें ना घटता है ना बढ़ता है, नियत रहता है, कांस्टेंट होता है, इसीलिए इस मंडल का नाम पड़ा समताप मंडल। यह परत क्षोभ मंडल और मध्य मंडल के बीच में पाई जाती है। इस मंडल में मौसमी घटनाएँ जैसे आंधी, बादलों की गड़गड़ाहट, बिजली का चमकना, धूल कण, जलवाष्प आदि घटनाएँ नहीं होती हैं। इसमें किसी प्रकार की कोई घटना घटित नहीं होती। इसी कारण इस मंडल में वायुयान उड़ाने की आदर्श दशा पाई जाती है। यानी इसमें किसी प्रकार की कोई घटना घटित नहीं होती है, जो मौसमी घटनाएँ होती है वो कोई घटित नहीं होती। इसीलिए जितनी कमर्शियल वायुयान उड़ाई जाती हैं वो आपको समताप मंडल में उड़ाई जाती हैं। समताप मंडल की ऊंचाई जो होती है ध्रुवों पर सबसे अधिक होती है और विषुवत रेखा पर इसका लोप हो जाता है, यानी लोप का मतलब बहुत पतली रह जाती है, यानी ऐसा लगता है कि समाप्त हो गई है। समताप मंडल के निचले सतह पर कभी-कभी सीरस बादल दिखाई देते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट पढ़ते हैं। इन बादलों को आपको मुलाभ मेघ या मदर ऑफ पर्ल क्लाउड्स या माइक्रियस क्लाउड्स कहते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट या कंपटीशन एग्जाम के नज़रिए से ये आपका जो टॉप लाइन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मदर्स ऑफ पर्ल क्लाउड कहाँ पे पाए जाते हैं? तो ये समताप मंडल में पाए जाते हैं, वो भी समताप मंडल के निचले सतह पर दिखाई देते हैं। ओजोन परत यानी समताप मंडल में एक परत पाई जाती है ओजोन परत। इस परत समताप मंडल के निचले जो भाग है यानी 15 से लेकर 35 किलोमीटर की ऊंचाई पर ये पाई जाती है। ओजोन को जो होता है ओ थ्री से इंडिकेट करते हैं। ओजोन परत जो होती है सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है, इसीलिए इसे पृथ्वी का सुरक्षा कवच या छतरी कहते हैं। यानी सूर्य से आने वाली जितनी हानिकारक पराबैंगनी किरणें होती हैं इसको ओजोन जो परत होती है उसको अवशोषित या परावर्तित कर देती है। जिस प्रकार आप जब बरसात होता है तो बरसात में आप छाता लेके निकलते हैं, तो छाता का काम क्या होता है, बरसात की बूंद यानी बरसात को बरसात से भीगने से आपको बचाती है। या मई के जून में आप निकलते होंगे जब बहुत कड़ी धूप होती है तो उस समय लाइट यानी सूर्य के प्रकाश से आने वाली जो किरणें होती हैं यानी बहुत गर्मी पर लगभग पारा आपका पचास के समथिंग पहुंच जाता है, तो ये छाता यानी सूर्य के किरणों से बचाता है मई और जून के महीने में। ठीक इसी प्रकार ये जो कवच होती है आपकी ओजोन लेयर होती है ये हमें पराबैंगनी किरणों से बचाती है। और ये किरणें अगर धरती पर आ जाएं तो इनकी वजह से स्किन कैंसर होने का खतरा है। ओजोन परत की मोटाई को नापने के लिए डॉब्सन इकाई का प्रयोग करते हैं। तो इम्पोर्टेंट है इसमें मदर ऑफ पर्ल क्लाउड और ओजोन लेयर कहाँ पर पाई जाती है, समताप मंडल में। और ओजोन लेयर को पृथ्वी का सुरक्षा कवच या छतरी कहते हैं। ओजोन परत की मोटाई नापने के लिए किस इकाई का उपयोग किया जाता है, डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। ओजोन परत को नष्ट करने वाली जो गैस होती है C F C, chlorofluorocarbon, most important है, जो एसी, रेफ्रिजरेटर आदि से निकलती है, या और या तो जो पेंटिंग की जाती है, गाड़ियों की पेंटिंग, अलमारी की पेंटिंग, उनसे भी क्लोरोफ्लोरोकार्बन निकलता है। ये जो ओजोन परत का क्षरण जो होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन में उपस्थित सक्रिय क्लोरीन के कारण होता है। आपने देखा होगा कि अंटार्कटिका पर ओजोन छिद्र हो गया था। ओजोन छिद्र का मतलब वहाँ पे ओजोन की जो लेयर थी काफ़ी पतली हो गई है, लेकिन दो साल में जब से कोरोना लगा है, यानी पर्यावरण जो संतुलन है वो काफ़ी अच्छा हो गया है। यानी इसमें बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ बंद हो गई थी, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियाँ बंद हो गई थी और इनसे निकलने वाले जो क्लोरीन या कार्बन क्लोरोफ्लोरो ये सभी क्या हुए, बंद हो गया था, जिसके कारण अंटार्कटिका पर जो ओजोन छिद्र देखा गया था, यानी अभी पिछले दो तीन महीने में वैज्ञानिकों ने दोबारा वहाँ पर सर्वे किया, देखा देखा तो वो जो ओजोन छिद्र थी अंटार्कटिका ऊपर वो क्या हो गई, अब फिल हो गई, भर गई है, अब वो ओजोन छिद्र नहीं है। तो कोरोना ने हमें बहुत ज़्यादा नुकसान भी पहुंचाया है, लेकिन पर्यावरण को उतना ही संतुलित किया है दो सालों में। इस मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान बढ़ता है, यानी समताप मंडल के जैसे ऊपर जाएंगे तो तापमान क्या होता है, बढ़ने लगता है। प्रति एक किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान जो है पाँच डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होती है। समताप मंडल की ऊपरी सीमा को स्ट्रेटोपॉज कहते हैं, ये इम्पोर्टेंट है, स्ट्रेटोपॉज कहते हैं। तो यहाँ पर ये आपका ख़त्म होता है। अगला टॉपिक आता है मध्य मंडल। ये तीसरा आपका जो है पृथ्वी का वायुमंडल की तीसरी लेयर है, जिसको इंग्लिश में मीजोस्फीयर कहते हैं। इस मंडल का विस्तार जो है धरातल से 50 से लेकर 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। इस मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में गिरावट होती है, तो इसमें भी तापमान में आपको गिरावट देखने को मिलेगा। इस मंडल में जो तापमान है माइनस अस्सी डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है। इस मंडल की ऊपरी सीमा को क्या बोलते हैं, मेसोपॉज बोलते हैं। तो ये आपका इम्पोर्टेंट है। और अगला आपका मंडल आता है तापमंडल, जो वेरी वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जिसमें थर्मोस्फीयर भी कहते हैं। इस मंडल के ऊपर स्थित वायुमंडल के भाग को तापमंडल कहते हैं, यानी मध्य मंडल के जो ऊपर जो वायुमंडल पाया जाता है उसे क्या बोलते हैं, तापमंडल बोलते हैं। इस मंडल में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान जो होता है वो तीव्र गति से बढ़ता है, यानी बहुत तेजी से तापमान बढ़ता है। इस मंडल के दो उप मंडलों में विभाजित किया गया है। पहला आपका आता है आयन मंडल और दूसरा आपका आता है बहिर्मंडल या बाह्य मंडल। ये दोनों इम्पोर्टेंट है। सॉरी, यहाँ पर आपके बाई मिस्टेक हो गया है, यहाँ पर आपका होगा आयन नहीं होगा, ये आपको एक्सोस्फीयर होगा, ठीक है, ई एक्स ओ एक्सोस्फीयर होगा, जिसको हम बोलेंगे बाह्य मंडल या बहिर्मंडल। ये दोनों इम्पोर्टेंट है आपका। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे आयन मंडल के बारे में, आयनोस्फीयर।
आयन मंडल में विद्युत आवेशित कण होते हैं जिन्हें आयन कहते हैं, यानी ताप की वजह से ये सारे कण जो होते हैं, ये कण जो होते हैं यह अलग-अलग आयन में टूट जाते हैं। जैसे मान लीजिए एच टू है तो ये टूट जाएगा आयन में, यह दोनों अलग, हाइड्रोजन अलग हो जाएगा, ऑक्सीजन अलग हो जाएगा। तो यहाँ पर जितने कुछ टेम्परेचर की वजह से सभी क्या होते हैं, आवेशित कण में चेंज हो जाते हैं, विद्युत आवेशित कण में। ये जो कण होते हैं रेडियो, टेलीविज़न, टेलीफोन एवं रडार आदि तरंगों को भूपृष्ठ पर परावर्तित करते हैं और इस प्रकार बेतार संचार को ये क्या बनाते हैं, संभव बनाते हैं। जैसे हम घरों में टेलीविज़न देख रहे हैं या फ़ोन पर आप बात कर रहे होंगे, देख रहे होंगे, फ़ोन पर बात कर रहे हैं, तो ये बिना तार के ही क्या होता है, बात करते हैं, क्योंकि आयन मंडल में सैटेलाइट छोड़े गए हैं और सैटेलाइट के द्वारा ये तरंगें हमारे टेलीविज़न पर या मोबाइल पर आती हैं, जो हमें बेतार के तार हम क्या है अपने संदेश को भेज सकते हैं। सैटेलाइट के माध्यम से होता है। इस मंडल का जो आपका विस्तार है 80 से लेकर 640 किलोमीटर के बीच पाया जाता है। इस मंडल में ऊंचाई के साथ कई परतों का निर्धारण किया जाता है, यानी आयन मंडल में कई परतें पाई जाती हैं, जिसमें से आपका डी परत जो है उच्च उच्च आवृत्ति यानी लॉन्ग जो होती है आपका, इसमें लॉन्ग रेडियो वेव या उच्च आवृत्ति वाली रेडियो तरंगों का क्या करती है, परावर्तन करती है। जबकि कुछ और आपकी लेयर होती है ई वन ई टू परत कम आवृत्ति वाली रेडियो तरंगों को ये क्या करती है, परावर्तित करती है और पृथ्वी पर भेजती हैं। जो ई है आपकी ई परत, इसको केनाली हेविसाइड तरंग भी कहते हैं। तो इसमें आपको इम्पोर्टेंट है आयन मंडल में क्या इम्पोर्टेंट है कि इसमें सभी जितने आयन होते हैं वो सभी विद्युत आवेशित कण में विभाजित हो जाती हैं। इस तरंग में सभी क्या सैटेलाइट छोड़े जाते हैं जो पृथ्वी पर सभी तरंगों को परावर्तित करते हैं। इस मंडल का विस्तार 80 से 640 किलोमीटर तक होता है। इसमें कई परतें पाई जाती है, जैसे डी परत हो गया, ई वन, ई टू परत हो गया और आपका एफ वन, एफ टू तथा जी परत भी आयन मंडल की परतें हैं। इस मंडल में ध्रुवीय, उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश एवं दक्षिणी ध्रुवीय प्रकाश की होने की घटनाएँ घटित होती हैं, जो इस मंडल की महत्वपूर्ण विशेषता है। तो ये भी आपका लाइन इंपॉर्टेंट है। अब लास्ट आपका आता है आपका, सॉरी, ये आपका हो जाएगा एक्सो स्पेयर यानी बाह्य मंडल या बहिर्मंडल होता है, ये आपका इम्पोर्टेंट है।
इसमें हम देखेंगे कि आयन मंडल के ऊपर जो होता है वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत है जिसे बाह्यमंडल कहते हैं। इस मंडल के यानी 640 किलोमीटर से ऊपर के भाग को क्या कहते हैं? बाह्यमंडल कहते हैं। इस मंडल की ऊंचाई की सीमा निर्धारित नहीं है, यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। इस मंडल में हाइड्रोजन एवं हीलियम गैस की प्रधानता पाई जाती है। इस मंडल में आपको संचार, उपग्रह, सैटेलाइट आदि स्थापित किए जाते हैं। तो आपको बाह्य मंडल में जितने आपके उपग्रह हैं, सैटेलाइट हैं, ये सभी कहाँ पर छोड़े जाते हैं? आपके ये बाह्य मंडल में छोड़े जाते हैं। आयन मंडल में रेडियो तरंगे होती हैं, यानी रेडियो से रिलेटेड और टेलीविज़न से रिलेटेड जो सैटेलाइट होती हैं उनको छोड़े जाते हैं। तो आइए हम इसको एक बार क्विकली रिवाइज करते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये आप देख रहे हैं पृथ्वी है और पृथ्वी के ऊपर आपकी एक लेयर है, ये देख रहे हैं जिसमें सभी मौसमी घटनाएँ होती हैं, जिसको ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं या क्षोभ मंडल, जिसमें बादल का बनना होता है, ठीक है, आंधी तूफान होता है, बिजली का आपका तड़कना चमकना होता है, बरसात होना होता है, ये सभी घटनाएँ जो होती है क्षोभ मंडल में होती हैं। इसके बाद दूसरी जो लेयर होती है, इस लेयर को बोलते हैं समताप मंडल और इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेटोस्फेयर। इस मंडल में एक लेयर पाई जाती है जिसको ओजोन लेयर है, जैसे आप देख रहे हैं ओजोन लेयर। ओजोन लेयर को क्या बोलते हैं? पृथ्वी का जो है छतरी या पृथ्वी का सुरक्षा कवच कहते हैं, क्योंकि सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणों को ये क्या करती है? पराबैंगनी किरणों को अवशोषित या परावर्तित कर देती है, जिससे पराबैंगनी किरणें पृथ्वी की सतह पर नहीं आ पाती हैं। इस वजह से इसे पृथ्वी का सुरक्षा कवच कहा जाता है। इसके बाद आता है मीजोस्फीयर। मीजोस्फीयर क्या होती है कि ये जो आपका थर्मोस्फीयर है और स्ट्रेटोस्फीयर के बीच में पाए जाने वाली लेयर को मीजोस्फीयर कहते हैं। इसमें ऊंचाई के साथ टेम्परेचर क्या होता है? बढ़ता है जैसे जैसे जाते हैं। इसके बाद आपका आता है थर्मोस्फीयर। मीजोस्फीयर के बाद थर्मोस्फीयर आता है। थर्मोस्फीयर को दो में हम बांटे गए हैं, एक आपको आयन स्फीयर और दूसरा एक्सोस्फीयर में बांटा गया है। आयन स्फीयर में क्या तापमान इतना अधिक होता है कि इसमें सभी कण जो होते हैं विद्युत आवेशित कण में टूट जाते हैं, और इसी में थर्मोस्फीयर यानी इस, इसी में सैटेलाइट छोड़े जाते हैं, जिससे आपको रेडियो तरंग, टेलीविज़न, टेलीफोन पर आने वाली तरंगें, जिससे हमें सभी दूरभाष से रिलेटेड जो भी चीज़ें बेतार के हम बात कर सकते हैं, टेलीविज़न देख सकते हैं। इसमें थर्मोस्फीयर में एक लाइन पाई जाती है जिसको हम कहते हैं कार्मन लाइन कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, यानी पृथ्वी के वायुमंडल और बाहरी अंतरिक्ष के बीच ये सीमा का क्या करती है, परिभाषित करने का प्रयास किया गया है। तो याद रखिएगा, तो ये जो लाइन आपको दिख रही है कामरान लाइन, यहाँ पर ये क्या करती है, इसके बाहर अगर जाते हैं तो आप अंतरिक्ष में चले जाते हैं और इसके अंदर इंटर करते हैं तो आप पृथ्वी के वायुमंडल में आप इंटर करते हैं।
तो इस प्रकार इसको आप क्विकली रिवाइज कर लीजिएगा। ये टॉपिक मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया सब्सक्राइब और शेयर कर दें। फिर अगली वीडियो में तब तक के लिए मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।